हेलो मेरे epik developer, स्वागत है मेरे आज के इस video में। इस video में हम सीखने वाले हैं Understand Own Properties, ठीक है। Understand Own Properties का इसका मतलब क्या है कि खुद की प्रॉपर्टीज को समझ सके। In the following, uh, following example, the bird constructor defines two properties, ठीक है, जिसमें बर्ड कंस्ट्रक्टर में क्या दो प्रॉपर्टीज डिफाइन की थी, नेम एंड नमलेक्स, ठीक है। फंक्शन बर्ड आ गया नेम, और यहाँ पे मतलब यहाँ पे आर्गुमेंट पास कर रहे हैं, और यहाँ पे दिस डॉट नेम आ गया। यहाँ पे ये जो ये जो कंस्ट्रक्टर था इसमें दिस डॉट नेम प्रॉपर्टी बता दी, नेम जो भी पास हो जाएगा, दिस डॉट नमलेग आ गया to, let duck equal new bird Donald, और कैनरी आ गया न्यू बर्ड ट्वीटी, ठीक है। तो यहाँ पे हमने पास भी कर दिए ट्वीटी और अब यहाँ पे है name and num legs are called own property. जो नेम और नमलेक्स है इनको हम Own Properties क्यों कहते हैं, क्योंकि ये इसकी खुद की प्रॉपर्टीज है, because they are defined directly on the instance object. क्यों उनको कहते हैं, क्योंकि वो डायरेक्टली डिफाइन कर दिया है इंस्टेंस ऑब्जेक्ट में, ठीक है, इंस्टेंस ऑब्जेक्ट में ये डायरेक्टली डिफाइन कर दिया है। That means the duck and canary each has its own separate copy of this property. इसका मतलब कि जो ये डक है और कैनरी है, इनके पास खुद का एक सेपरेट कॉपी है इन प्रॉपर्टीज का। ये जो प्रॉपर्टीज है ना, इनके पास एक सेपरेट कॉपी है इन्हीं की, एक खुद की प्रॉपर्टीज के साथ। In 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 fact every instance of bird will have its own copy of this properties, ठीक है। इस इनफैक्ट जितने भी हम इंस्टेंस क्रिएट करेंगे बर्ड के कंस्ट्रक्टर का यूज करके, उन सब में खुद की उन सब के पास कॉपी होगी इन इस प्रॉपर्टीज की खुद की, ठीक है। The following code adds all of the own properties of duck to the array own props, ठीक है। सो द, द, ये जो फॉलोइंग कोड है ये क्या करेगा, ये सभी जो duck, the following code adds all of the own properties, जो जितनी भी Own Properties होती है डक की वो सभी को ओन प्रॉप्स एक एरे में ऐड कर देगा। सो यहाँ पे क्या किया हमने, एक एम्प्टी एरे डिक्लेयर कर दिया, फिर फॉर इन वाला लूप लगा दिया इसमें, for let property in duck, ठीक है। ये ये प्रॉपर्टी कीवर्ड अगेन वही इंडेक्स लेट आई की तरह हो गया, और ये डक हो गया वो जो एरे से हम लूप करवाते थे, सो ये डायरेक्टली डक हो गया। यहाँ पे हम ऑब्जेक्ट में लूप करवा रहे हैं और ऑब्जेक्ट को कह रहे हैं कि उन सभी प्रॉपर्टीज में चले जाओ। So if duck has own property, अब यहाँ पे क्या बोलता है, अगर डक के पास ओन प्रॉपर्टी मतलब प्रॉपर्टी जो भी वहां पे उस समय लूप कर रही होगी वो वाली होगी, तब क्या कर दो, own property dot push own props, ये जो एरे है इसमें पुश कर दो वो वाली प्रॉपर्टी, ठीक है। तो जैसे ही प्रॉपर्टीज खत्म हो जाएगी तब ये लूप एग्जिट हो जाएगा एंड वो कंसोल डॉट लॉग कर देगा ओन प्रॉप्स। तो यहाँ पे तो दो ही प्रॉपर्टीज थी, नेम और नमलेक्स, सो यहाँ पे वो डिस्प्ले कर देंगे। सो अब हमें क्या करना है, canary, can add the own properties of canary to the array own property, array own props. अब यहाँ पे हमने यही लूप लगा देना है सेम, ज़्यादा कुछ डिफरेंस है नहीं। सो, सो यहाँ पे हम देख लेते हैं, ओके देख लेते हैं, फॉर फॉर लेट प्रॉपर्टी इन कहाँ पे आ गया, canary, C A N A R Y canary. Now यहाँ पे हमें क्या करना है, इफ If canary dot has own P R O P E R T Y property, और फिर यहाँ पे हम क्या करेंगे, प्रॉपर्टी चेक कर लेंगे, P R O P E R T Y property. तो यहाँ पे हम इसको कर देंगे own props O N P R O P S, आप डायरेक्टली कॉपी भी कर सकते हो वैसे, push now P R O P E R T Y, ठीक है। और यहाँ पे हम कंसोल डॉट लॉग भी कर देते हैं सो दैट हमें पता चल जाए कि एक्चुअली हुआ क्या। कंसोल डॉट लॉग यहाँ पे हम कर देते हैं own P R O P S and you can see name और नमलेक्स आ गया प्रॉपर्टी, ठीक है। सो हम इसको चेक कर लेते हैं। सो हमारा टेस्ट पास हो चुका है, 35% ऑलरेडी कंप्लीट हो चुका है। मैं मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में। And just like sonic boom यहाँ पे लिखा हुआ है, वैसे इस, उसी स्पीड के साथ आप कोडिंग करते रहना और नेक्स्ट वीडियो पे जंप करते हैं, ठीक है। बाय।